नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आज का टॉपिक है, चाहे कैसा भी जोड़ों का दर्द हो या फिर हड्डियों का दर्द हो, रात को ये उपाय कर लिया तो कभी नहीं होगा दर्द। जरूर जानें, क्योंकि ये बेहद ही ज़रूरी है आपके लिए। आज हम आपको जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द और गठिया के लक्षण और कुछ आसान लेकिन कारगर घरेलू उपाय के बारे में बताने जा रहे हैं। गठिया रोग को आमवात, संधिवात इत्यादि नामों से भी जाना जाता है। इस रोग में सबसे पहले शरीर में निर्बलता और भारीपन के लक्षण दिखाई देते हैं। इस रोग के होने पर हाथ के बीच की उंगलियों में दर्द होता है। अगर इसका इलाज नहीं किया जाए तो हाथ की दूसरी उंगलियों में भी सूजन एवं दर्द होने लगता है। गठिया रोग होने पर शरीर की हड्डियों में दर्द होता है, जिसके कारण रात को रोगी सो भी नहीं पाता है। जी हाँ, आज हम जो बताने जा रहे हैं आपको उस प्रक्रिया को, नुस्खे को आजमाने में जरा भी संकोच न करें और शरीर में जोड़ों, घुटनों और अन्य मांसपेशियों के असहनीय दर्द से छुटकारा पाएं। ये एक बहुत ही आसान औषधि है। इसे रात को सोने से पहले इस्तेमाल करना है। चाहे कैसा भी जोड़ों का दर्द हो या फिर हड्डियों का दर्द हो, ये उपाय कर लिया तो कभी नहीं होगा। आजकल की बदलती जीवन शैली में ज़्यादातर लोगों को जोड़ों के दर्द की शिकायत है। यूं तो जोड़ों के दर्द की समस्या एक उम्र के बाद ही सामने आती है, लेकिन कितना अच्छा हो अगर आप शुरुआत से ही इसके प्रति सचेत रहें। गठिया की समस्या हो जाने पर पूरी लाइफ स्टाइल अस्त व्यस्त हो जाती है, पर आप चाहें तो सही खान पान की मदद से इस परेशानी को आने से रोक सकते हैं। आपने अपने घर में दादा, दादी, नाना, नानी को जोड़ों के दर्द से परेशान होते हुए देखा होगा। अगर आप चाहते हैं कि ये समस्या आपको न हो तो आज से ही अपने आहार में कुछ एक चीज़ों का सेवन अवश्य शुरू कर दें। जी हाँ, आवश्यक सामग्री अब नोट कीजिए। पाँच सूखे आलू बुखारा, एक सूखी हुई खुबानी, एक सूखी अंजीर। इसे इस्तेमाल करना बेहद आसान है। दो महीने तक सिर्फ सोने से पहले इनको खाएं और आपका दर्द प्राकृतिक तरीके से खत्म हो जाएगा। जी हाँ, सूखा हुआ आलू बुखारा। सूखे आलू बुखारे में पाए जाने वाले जैविक सक्रिय पदार्थ रेडियोथेरेपी या अन्य विकिरण आवरण से होने वाले अस्थि क्षति को रोकने में प्रभावी होते हैं। सूखा आलू बुखारा विकिरण से हड्डियों की रक्षा करता है। फाइबर से भरपूर होने के कारण ये कब्ज से छुटकारा दिलाता है और पाचन शक्ति को बढ़ाता है। सूखी हुई खुबानी, जी हाँ, ये फल एंटीऑक्सीडेंट्स, पोटेशियम, नॉन हीमो आयरन और डाइटरी फाइबर का बहुत ही अच्छा स्रोत है। खुबानी में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट्स हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता, सेल की वृद्धि और आंखों के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं। नॉन हेम आयरन शरीर में आयरन की कमी को पूरा करता है, जो कि संसार में सबसे आम पाई जाने वाली समस्या है। सूखी अंजीर, जी हाँ, इसमें फाइबर होता है जो हमारे पाचन तंत्र को मजबूत करता है और दिल को सेहतमंद रखने में मदद करता है। फाइबर से कब्जी भी ठीक होती है। ये फल कई खनिज पदार्थों से भरपूर होता है, जैसे कि मैग्नीशियम, आयरन, कैल्शियम और पोटेशियम। ये खनिज हड्डियों की मजबूती के लिए ज़रूरी होते हैं, साथ ही प्रतिरोधक क्षमता और चमड़ी के लिए भी फायदेमंद होता है। अंजीर शरीर से हानिकारक एस्ट्रोजन को स्वतः ही निकालने में मदद करता है। शरीर में एस्ट्रोजन्स के ज़्यादा मात्रा कई समस्याओं को उत्पन्न करती है, जैसे कि सर दर्द, यूट्रीन और ब्रेस्ट कैंसर भी हो सकता है। गठिया, जोड़ों का दर्द और हड्डियां मजबूत करने का घरेलू उपाय जानिए। पीपल और बेलिया, जी हाँ, पीपल और बेलिया के पत्ते एवं छाल को एक साथ पीस कर लेप बना लें। इसका लेप अंगुलियों एवं घुटनों पर करने से अंगुलियों एवं घुटनों की हड्डियां मजबूत होती हैं। दो चुटकी चूर्ण, जी हाँ, घुटनों के दर्द में त्रिफला, पीपल की जड़, सौंठ, काली मिर्च और पीपल को 10-10 ग्राम की मात्रा में लेकर पीसकर चूर्ण बना लें। यह दो चुटकी चूर्ण शहद के साथ सुबह शाम लेने से घुटनों का दर्द दूर हो जाता है। पीपल के पेड़ की छाल, जी हाँ, 10 ग्राम पीपल के पेड़ की छाल का काढ़ा बनाकर उसमें शहद डालकर सेवन करने से गठिया रोग ठीक हो जाता है। प्याज और लहसुन, लहसुन के सेवन से जोड़ों के दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। विशेषज्ञ भी मानते हैं कि प्याज और लहसुन में कई ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो जोड़ों के दर्द में फायदेमंद होते हैं। इनके नियमित सेवन से जोड़ों के दर्द की शिकायत होने का खतरा काफ़ी कम हो जाता है। बादाम और मूंगफली, जी हाँ, विटामिन ई जोड़ों के दर्द के लिए बहुत फायदेमंद होता है। खास तौर पर बादाम में पाया जाने वाला ओमेगा थ्री फैटी एसिड सूजन और गठिया के लक्षणों को कम करने में मददगार होता है। बादाम के अलावा मूंगफली में भी पर्याप्त मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है। पपीता, पपीते में बड़ी मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। विटामिन सी न केवल इम्यून सिस्टम को बेहतर बनाता है, बल्कि ये जोड़ों की सेहत के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होता है। एप्पल साइडर विनेगर और ब्रोकली, जी हाँ, एक गिलास पानी में एप्पल साइडर विनेगर मिलाकर के पीने से जोड़ों के दर्द में फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा ब्रोकली खाने से भी गठिया में आराम मिलता है। ब्रोकली में कई ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो जोड़ों की सेहत लंबे समय तक बरकरार रखते हैं। एक्सरसाइज, इसके अलावा सही साइज के जूते पहनकर एक्सरसाइज करके और मोटापे को नियंत्रित रख करके भी आप जोड़ों के दर्द में राहत पा सकते हैं। गठिया में कुछ पदार्थों का भोजन अवश्य लें। जी हाँ, एक वर्ष पुराने चावल, अरंडी का तेल, पुरानी शराब, लहसुन, करेला, परवल, बैंगन, सहजन, लस्सी, गोमूत्र, गर्म पानी, अदरक, कड़वे एवं भूख बढ़ाने वाले पदार्थ, साबूदाना तथा बिना चुपड़ी रोटी का सेवन करना गठिया में लाभकारी होता है, इसीलिए इनका सेवन अवश्य करें। इस रोग में फलों का सेवन और सुबह नंगे पैर घास पर टहलना रोगी के लिए लाभकारी होता है। गठिया रोग में रात को सोते समय एक गिलास दूध में जरा सी हल्दी डालकर पीने से लाभ मिलता है। घुटनों का दर्द, जोड़ों का दर्द निवारक रात को आप स्पेशल हड्डी रोग को भी दिखा सकते हैं। इसके लिए जब आपकी समस्या इन नुस्खों से न सुधर पाए, यानी कि आपको ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ गई है तो आप कोई दवा ले लीजिए, लेकिन लॉन्ग टाइम के लिए ये दवाइयाँ सबसे अच्छी होती हैं होममेड रेमेडीज़, क्योंकि इनसे जो फ़ायदा मिलता है वो फ़ायदा दूसरी चीज़ों से नहीं हो सकता आपको। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।